Hello guys, welcome to my channel tech of beauty से मैं मेकअप आर्टिस्ट अनीता जायसवाल आप सभी का स्वागत करती हूँ। सबसे पहले आप सभी को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। बहुत से व्यूवर्स ने हमसे पूछा है कि colour wheel हमारी कलर चूज़ करने में किस तरीके से सहायता करता है eye makeup के दौरान। तो आज हम आपको colour wheel के बारे में थोड़ी सी जानकारी देने जा रहे हैं। सबसे पहले हम आपको बताएंगे एनालॉग्स कलर्स के बारे में। सबसे पहले हम जानते हैं कि ट्रांजैक्शन क्या होता है कि जब भी हम कोई दो कलर यूज़ करते हैं eye makeup के दौरान, तो दो कलर, एक कलर से दूसरे कलर में जाने के लिए हम एक तीसरे कलर की हेल्प लेते हैं, जिसे हम कहते हैं ट्रांजैक्शन। अभी जैसे मैंने बताया कि eye makeup के दौरान हम जैसे कि दो कलर यूज़ करते हैं, तो हमें एक कलर से दूसरे कलर में जाने के लिए तीसरे कलर की हेल्प लेनी पड़ती है। जैसे कि हम eye makeup के दौरान हमने सबसे पहले यूज़ किया ऑरेंज कलर। अब ऑरेंज से येलो कलर में जाने के लिए हमें बीच में एक कलर यूज़ करना होगा, वो है ऑरेंज येलो। ये हमारा हुआ ट्रांजैक्शन कलर। अब हम ऑरेंज से सीधे डायरेक्ट येलो पे नहीं जा सकते हैं, तो हमें इसके बीच का हमें एक कलर लेना पड़ता है, जिसे कहते हैं हम ऑरेंज येलो। तो ये हमारा हुआ transition colour. Analogous colour, colour wheel में लगातार किसी भी तीन कलर के समूह को analogous colour कहते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं, ये हमारा colour wheel है। colour wheel में हम लगातार तीन कलर यूज करेंगे, जैसे ऑरेंज, ऑरेंज येलो और येलो। ये हुए हमारे analogous colour. जैसे कि रेड ऑरेंज, ऑरेंज और ऑरेंज येलो, या फिर ये हमारा हुआ वॉयलेट, ब्लू वॉयलेट और ब्लू। यानी कि हमारे colour wheel में लगातार जो तीन कलर हैं उसे हम analogous colour कहते हैं। उदाहरण के लिए आप ये eye makeup देखिए, इसमें मैं आपको analogous colour का वो दे रही हूँ, एक एग्जाम्पल दे रही हूँ। जैसे कि हमने ये eye makeup में आपने क्रीज लाइन के ऊपर देख रहे हैं, हमने सबसे पहले क्या यूज़ करा है, ऑरेंज, फिर ऑरेंज येलो और फिर येलो। ये हमने रेड ऑरेंज कलर यूज़ करा है, जैसे कि ये रेड ऑरेंज हो गया, ठीक है। ये हमने क्रीज लाइन किससे करी है क्रिएट, रेड ऑरेंज, और उसके ऊपर हमने कौन सा कलर यूज़ किया है, येलो। इसके बीच में हमने क्या यूज़ करा है, ऑरेंज येलो।
ठीक है, फिर से मैं समझा रही हूँ। ये हमने यूज़ करा है येलो कलर, colour wheel से, ऑरेंज कलर यूज़ करा है, फिर उसके ऊपर ये वाला कलर बीच में जो ट्रांजैक्शन कलर हमने कौन सा यूज़ किया है, ऑरेंज येलो, फिर उसके ऊपर हमने कौन सा कलर यूज़ करा है, येलो। तो ये हमारा ब्लेंडिंग इफेक्ट दिखेगा। तो ये होते हैं analogous colour. ऐसे ही मैं आपको analogous colour का एक और एग्जाम्पल देती हूँ। जैसे कि हमने देखा आई लिड पे हमने कौन सा कलर यूज़ करा है, ब्लू वायलेट, ठीक है। फिर उसके बाद हमने ट्रांजैक्शन कलर कौन सा यूज़ करा इसमें, वायलेट कलर। फिर उसके ऊपर हम ब्लेंडिंग इफेक्ट कौन सा दे रहे हैं, किससे, वायलेट रेड से। तो ये है हुआ हमारा analogous colour. Analogous colour का मैं आपको एक और एग्जाम्पल देती हूँ। ये हमारा eye makeup में देखिए, ये हमने कलर लिया है येलो और सेंटर में हमने क्या लिया, ट्रांजैक्शन कलर येलो ऑरेंज, और लास्ट में हमने कौन सा कलर लिया है, ऑरेंज। तो ये हुआ हमारा analogous colour. फिर से मैं बता रही हूँ, हम analogous colour में जो analogous colour में क्या होता है कि हम व्हील में लगातार जब तीन कलर यूज़ करते हैं तो उसे कहते हैं analogous colour. तो इसी सेम वही हमने इसमें colour wheel के दौरान आप देखिए, इधर मैंने क्या यूज़ करा है, येलो कलर, बीच में हमने ट्रांजैक्शन कलर क्या यूज़ करा है, ऑरेंज येलो, और लास्ट में मैंने आउटर कॉर्नर पे क्या यूज़ करा है, ऑरेंज कलर। ये हुआ हमारा analogous colour. एक चीज़ eye makeup करते समय एक चीज़ का आप लोग हमेशा एक चीज़ का ध्यान रखना कि हमेशा इनर कॉर्नर पे लाइटर कलर आता है, मिड में उससे डार्क कलर आता है और सब लास्ट में एकदम डार्क कलर आता है। तो इस चीज़ का आप कोई भी eye makeup करो हमेशा ये चीज़ का ध्यान रखना कि इनर कॉर्नर में हमेशा लाइटर कलर यूज़ करेंगे, बीच में उसके मिड का ट्रांजैक्शन कलर यूज़ करेंगे और आउटर कॉर्नर पे हमेशा डार्क कलर यूज़ करेंगे।
तो आज हमने जाना कि eye makeup करते समय colour wheel हमारे कलर चूज़ करने में किस तरीके से मदद करता है। एक बार फिर से TECH of BEAUTY की तरफ से आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।